हेलो फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या आपको शौक है नॉवेल्स, पोइट्री और स्टोरी पढ़ने का, तो आइए हमारे चैनल gk with masti sandeep goyal पर। यहाँ आपको बेहतरीन से बेहतरीन उपन्यास, कहानी और कविताएँ मिलेंगी और पढ़ने के लिए काफ़ी ऑडियो बुक्स मिलेंगी। तो अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलिए।
अध्याय पाँच, प्रारंभिक मिस्री सभ्यता। बीसवीं सदी की शुरुआत में सुमेरियाई सभ्यता की खोज होने से पहले मिस्री सभ्यता आमतौर पर प्राचीनतम सभ्यता मानी जाती थी। मिस्री सभ्यता एक अत्यंत लंबे समय तक बनी रही। मुख्यतः इसी कारण यह मान्यता बनी। मिस्री सभ्यता की अनेक विशेषताएँ तकरीबन तीन हज़ार साल तक टिकी रहीं। प्राचीन यूनानियों और रोमनों ने जब वहाँ शासन किया तो उन्होंने अनेक मिस्री परंपराएँ अपनाई। यूनानी रोमन इतिहासकारों ने मिस्री सभ्यता की पुरातनता की चर्चा की है। यहूदी, ईसाई और इस्लामी धर्म ग्रंथ मिस्र और वहाँ के राजाओं, फैरोहों की चर्चा से अटे पड़े हैं। सदियों से प्राचीन मिस्र के अति विशाल अवशेष मसलन पिरामिड लोगों की कल्पना पर गहरा छाप छोड़ रहे हैं। इस प्रकार मिस्री सभ्यता की स्मृति आधुनिक समय में भी ताज़ा बनी रही, जब उसके इतिहास के व्यवस्थित अध्ययन की शुरुआत हुई। हम पहले ही नोट कर चुके हैं कि मिस्र में नवपाषाण की शुरुआत अपेक्षाकृत देर से हुई। सभ्यता और शहरी क्रांति के लक्षण सुमेरिया की तुलना में मिस्र में बाद में उभरे। फिर भी मिस्र में नवपाषाण से शुरुआती सभ्यता में संक्रमण की प्रक्रिया खासे तेज रफ्तार से हुई और करीब पाँच हज़ार साल पहले समूचा देश राजनीतिक रूप से एकीकृत हो गया। मिस्र की राजसूचियाँ करीब 3100 ईसा पूर्व की हैं। बदकिस्मती से सभ्यता में संक्रमण के अनेक पहलू कुछ हद तक धुंधले और अस्पष्ट बने हुए हैं, क्योंकि उस काल के पुरातात्विक विवरण मेसोपोटामिया के समान व्यापक नहीं है। मिस्र के इतिहास की बेहतर समझ के लिए वहाँ की भौगोलिक विशेषताओं का संक्षिप्त विवरण उपयोगी होगा। मिस्र का ज़्यादातर हिस्सा शुष्क और बंजर है, जहाँ बहुत ही कम बारिश होती है। उसका पश्चिमी हिस्सा एक विशाल रेगिस्तान है जो सहारा से मिल जाता है। रेगिस्तान के इस भाग को पश्चिमी रेगिस्तान कहा जाता है।
लाल सागर से लेकर नील नदी तक मिस्र का पूर्वी हिस्सा भी रेगिस्तान है। उस क्षेत्र में कुछ छोटी पहाड़ियाँ भी हैं, उसे पूर्वी रेगिस्तान कहते हैं। फिर भी यह मिस्र का सौभाग्य है कि वहाँ नील नदी बहती है। नील नदी दक्षिण से पूर्व तक मिस्र की पूरी लंबाई में बहती है। उसका पानी भूमध्य सागर में गिरता है। नील एक घाटी से होकर बहती है। कई जगहों पर यह घाटी करीब 25 किलोमीटर तक चौड़ी है। घाटी खड़ी चट्टानों और रेगिस्तान से घिरी है। पेज पंचानवे। नील घाटी मिस्र का सर्वाधिक उर्वर क्षेत्र है। नील नदी में हर साल आने वाली बाढ़ इस शुष्क और बंजर देश में सिंचाई का नायाब अवसर देती है। नील नदी भूमध्य सागर में मिलने से पहले घाटी के उत्तरी छोर पर एक डेल्टा का निर्माण करती है। उत्तर का यह डेल्टा क्षेत्र आमतौर पर निम्न मिस्र कहलाता है। देश के दक्षिणी हिस्से को ऊपरी मिस्र कहते हैं। ऊपरी मिस्र में नील नदी चट्टानों बीच दरार से गुजरती है। इस तरह मिस्र को एक पश्चिमी रेगिस्तान, दो नील घाटी और तीन पूर्वी रेगिस्तान में बांटा जा सकता है। ऐतिहासिक काल में नील घाटी मुख्य क्षेत्र थी, जहाँ आबादी केंद्रित थी। उसे दो हिस्सों में विभाजित किया गया जाता किया जाता है। एक डेल्टा या निम्न मिस्र, दो ऊपरी मिस्र। मिस्र के दक्षिण के इलाकों को नुबिया कहते हैं। पार्ट वन। पहले समझा जाता था कि मिस्री नवपाषाण का उद्भव नील नदी में हुआ है, लेकिन उसके विपरीत उसका विकास पश्चिमी रेगिस्तान में हुआ था। इसे मिस्र के पर्यावरणीय इतिहास एनवायरमेंटल हिस्ट्री के संदर्भ में देखा जाना चाहिए। कार्ल बुत्जर की कृति early hydraulic civilization in Egypt ने इनमें से कुछ तब्दीलियों पर प्रकाश डाला है, जो पूर्व नूतनतम युग में उस क्षेत्र में घटी थी। शुरू में एक दौर था जब खूब वर्षा हुई। यह दौर करीब 9200 ईसा पूर्व से 6000 ईसा पूर्व चला। उसके बाद 5000 ईसा पूर्व तक सूखा का एक दौर चला। कुछ और उतार चढ़ाव के बीच वर्षा के कुछ और दौर रहे। फिर इसी क्रम में करीब 2400 ईसा पूर्व में मौजूदा शुष्क परिस्थितियाँ स्थापित हुई।
यह संकेत देता है कि पूर्व नूतनतम युग में रेगिस्तान के कुछ हिस्से उतने शुष्क नहीं थे जितने वे बाद में हो गए। बाद में एफ हस्सान जैसे विशेषज्ञों के अनुसंधानों ने दिखाया कि पूर्व नूतनतम युग में पश्चिमी रेगिस्तान में ज़्यादा पानी था और उस दौरान नील नदी में खूब बाढ़ आती थी। घाटी में बाढ़ आते रहने से वहाँ रह रहे जन समूह पश्चिमी रेगिस्तान की ओर चले गए। उन दिनों पश्चिमी रेगिस्तान में स्थितियाँ आज की अपेक्षा ज़्यादा बेहतर थीं। वह शिकार एवं खाद्य संग्रह पर आधारित एक अर्थव्यवस्था का निर्वाह कर सकता था। संभवतः पश्चिमी रेगिस्तान के शिकारी संग्राहक समुदायों ने जंगली अनाजों की खेती को लेकर कुछ तजुर्बे किए। साथ ही शायद उन्होंने कुछ जानवरों को पालतू बनाने का प्रयास किया। करीब 8000 बीपी तक उस क्षेत्र में जौ की बाकायदा खेती छह पात वाला जौ जिसके लिए दो पात वाले जौ की अपेक्षा ज़्यादा नमी चाहिए होने के साक्ष्य मिले हैं। बाद में जब पश्चिमी रेगिस्तान ज़्यादा शुष्क हुआ तो लोग नील घाटी की तरफ़ चले गए। हम अध्याय तीन में देख चुके हैं कि घाटी में बसे लोगों ने करीब सात हज़ार बीपी में कृषि की शुरुआत की। पेज छियानवे, सात हज़ार और छह हज़ार पाँच सौ बीपी के बीच निचले मिस्र में नवपाषाणी अर्थव्यवस्था विकसित हुई। निचले मिस्र में प्राचीनतम नवपाषाणी स्थल फायुम और मेरीमदे में मिले हैं। ऐसी मान्यता है कि उस क्षेत्र की नवपाषाणी संस्कृति शायद पश्चिम एशियाई संस्कृतियों से प्रभावित हुई हो। ऊपरी मिस्र में खाद्य उत्पादन की शुरुआत के बारे में अभी नहीं जानते। हाल के पुरातात्विक साक्ष्यों के संकेतों के मुताबिक दक्षिण मिस्र में नवपाषाणी सभ्यता लगभग 6500 बीपी के बाद शुरू हुई। फायुम और मेरीमदे में आरंभ की नवपाषाणी बस्तियों के बाद नील घाटी में सिलसिलेवार तीन नवपाषाणी संस्कृतियाँ उभरी। उन संस्कृतियों के विकास के क्रम में लोग खेती के लिए नील नदी की बाढ़ का इस्तेमाल करने में अधिकाधिक सक्षम हुए। पुरातत्वविदों ने उन संस्कृतियों की शिनाख्त इस प्रकार की है। बद्री, बद्रियन अमराई या नकता, नकदा एक और गिरजेई या नगदा दो। बद्री संस्कृति बद्री स्थल पर नामित करीब 4100 से लेकर 3600 ईसा पूर्व के दौरान फली फूली। उस दौरान नील से लगे इलाकों में अनेक नव पाषाणी गाँव उभरे। ऐसा हो सकता है कि उन गाँवों के वासी पश्चिमी रेगिस्तान से घाटी में आ गए। लोगों के वंशज हों। बद्रीवासियों ने जौ और गेहूँ उपजाए। उन्होंने भेड़, बकरी और मवेशियों को पालतू बनाया। उस काल में मृदभांड बनाए गए। हालाँकि नील नदी की बाढ़ की प्राकृतिक सिंचाई पर आधारित कृषि तत्कालीन अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही थी। लोग अब भी खाद्य संग्रह और शिकार पर एक हद तक निर्भर थे। तकरीबन अड़तीस सौ से पैंतीस सौ ईसा पूर्व के बीच फली फूली अमराई संस्कृति अल अमरा पर नामित बद्री संस्कृति से कमोबेश मिलती जुलती थी। इस दौरान नील नदी की बाढ़ का दोहन कृषि के उद्देश्य से ज़्यादा व्यवस्थित रूप से होने लगा था। पूरी घाटी में नवपाषाणी बस्तियों की तादाद बढ़ी। ऐसे साक्ष्य भी हैं कि अमराई संस्कृति ने तांबा का इस्तेमाल किया था। गिरजई संस्कृति अल गेरजे पर नामित के दौरान मिस्रवासियों ने बाढ़ के पानी को नियंत्रित कर कृत्रिम सिंचाई की व्यवस्था की। नहरें खोदी गईं ताकि नील से कुछ दूरी पर स्थित खेतों को उसकी मदद से खींचा जा सके। इसने अधिशेष अनाज की उपज की स्थितियाँ सृजित कर दी। नील घाटी की मिट्टी इतनी ज़्यादा उर्वर है कि एक आकलन के अनुसार सामान्य स्थिति में एक कृषक परिवार कृषि की अपेक्षाकृत आदिम तकनीक का इस्तेमाल करने के बावजूद अपने जीवन निर्वाह की आवश्यकता से तीन गुना खाद्यान्न उपजा सकता है। यह हमें कुछ अंदाज़ा देगा कि मिस्र में किस हद तक अधिशेष खाद्यान्न उत्पादन करने की क्षमता थी। गिरजई संस्कृति का अंत तक आबादी में एक उल्लेखनीय वृद्धि हो गई। कार्ल बुज्जर ने आकलन किया है कि 4000 से 3000 ईसा पूर्व के बीच आबादी तीन हज़ार पचास, तीन लाख पचास हज़ार से बढ़कर आठ लाख सत्तर हज़ार पहुँच गई। गिरजई संस्कृति के लोगों ने तांबे की वस्तुएँ बनाई। उनके पास भट्टी थी, जिसमें 1200 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम तापक्रम तक गर्मी पाई जा सकती थी। जैसा कि हम देखेंगे, वह यह वह दौर था जब प्रारंभिक मिस्त्री सभ्यता की नींव रखी गई।
पेज सत्तानवे। गिरजई संस्कृति की परिणति मिस्र के राजनीतिक एकीकरण में हुई। यह एक भारी ऐतिहासिक महत्व की घटना है। फिर भी उसकी प्रक्रिया अभी तक ठीक ढंग से समझी नहीं जा सकी है। करीब इकतीस सौ ईसा पूर्व तक मिस्र शक्तिशाली राजशाही वाला एक एकीकृत देश बन चुका था। वहाँ नौकरशाही थी और साथ ही योद्धा और पुजारी भी थे। नील घाटी में अनेक प्रमुख शहरी केंद्र उभर गए थे। लिखने के लिए एक लिपि का इस्तेमाल होता था। मिस्री समाज एक वर्ग समाज बन चुका था और सभ्यता की अनेक विशेषताएँ ग्रहण कर चुका था, जिनकी चर्चा हम पिछले अध्याय में कर चुके हैं। सभ्यता में मिस्री समाज ने इतनी तेज रफ्तारी से प्रवेश किया कि कुछ विशेषज्ञों की राय है कि कुछ समूहों ने संभवतः पश्चिम एशिया से मिस्र में प्रवेश किया होगा और वहाँ नए विचार तथा नई तकनीक पहुँचाया होगा, जिससे सभ्यता की ओर मिस्री समाज के संक्रमण की प्रक्रिया तेज हो गई होगी। लियोनार्ड वुली का कहना है कि मिस्री सभ्यता की कुछ विशेषताएँ मसलन लेखन मेसोपोटामिया से संभवतः ली गई हैं। जिन लोगों ने मिस्री सभ्यता के विकास में विदेशी प्रभावों की भूमिका को महत्व दिया, उनमें W B Emery archaic Egypt की चर्चा की जा सकती है। एमरी की दलील है कि पश्चिम एशिया के कुछ समूह लाल सागर के रास्ते दक्षिण मिस्र पहुँचे और अपने साथ वहाँ सुमेरियाई प्रभाव ले गए। एमरी के मुताबिक अभी यह ठीक ठीक तय नहीं हो सका है कि मिस्र पहुँचने वाले ये बाहरी लोग कौन थे, लेकिन हम कुछ प्राचीन मिस्री मिथकों की व्याख्या कर सकते हैं जिनमें विदेशियों के साथ देशजों के टकराव का ज़िक्र है। मिस्री पुराण कथाओं में देवता होरस को एक प्रमुख स्थान प्राप्त था। बाज के रूप में चित्रित होरस को मिस्र की राजाओं से अभिन्न समझा जाता था। होरस के साथ जो सबसे मशहूर कथा जुड़ी है, वह अपने चाचा सेत के साथ संघर्ष की गाथा है। हम इस मिथक की चर्चा तफसील से करेंगे। फ़िलहाल इतना बताना काफ़ी होगा कि माना जाता है कि सेत ने अपने भाई ओसिरिस की हत्या की थी। ओसिरिस होरस का पिता था। होरस ने सेत की हत्या कर अंततः अपने पिता की मृत्यु का बदला ले लिया। एमरी इसमें विदेशियों, बाज के उपासक और देशज आबादी सेत के उपासकों के बीच संघर्ष का प्रतिबिंब देखते हैं। वह कहते हैं कि मिस्र के अनेक हिस्सों में सेत की उपासना की एक बहुत ही पुरानी परंपरा थी। सेत सुतेख की उपासना लंबे अरसे तक बंजर रेगिस्तान के देवता के रूप में की जाती रही। दूसरी तरफ़ होरस की पूजा अपेक्षाकृत बाद की चीज़ है। बहरहाल, मिथक जिस तरह विकसित हुआ, उसमें सेत दुष्ट के रूप में पेश किया गया है। यह बाज के उपासकों की जीत का द्योतक है। एक बड़ी संख्या में इतिहासकारों की राय में इसकी संभावना बहुत है कि मिस्री सभ्यता की जड़ें गिरजई पेज अट्ठानवे। एक बड़ी संख्या में इतिहासकारों की राय में इसकी संभावना बहुत है कि मिस्री सभ्यता की जड़ें गिरजई या नकदा दो संस्कृति में हो। ग्लिन डैनियल नील नदी की ज़बरदस्त क्षमताओं का ज़िक्र करते हैं, जिसने सभ्यता के लिए संभावनाएँ सृजित की। वह कहते हैं कि राजनीतिक एकीकरण से पहले के काल में मिस्र पहले से ही सभ्यता की ओर अग्रसर था और मेसोपोटामिया से आवेग पाए बगैर भी वहाँ पहुँच सकता था। बीजी ट्रिगर की भी कुछ ऐसी ही राय है। वह गिरजई संस्कृति और प्रारंभिक सभ्यता के बीच की धारावाहिकता पर ध्यान देने पर ज़ोर देते हैं। ट्रिगर बाहरी प्रभावों को पूरी तरह नहीं नकारते, बल्कि लेकिन वह कहते हैं कि ऐसे साक्ष्य नहीं मिलते हैं कि बाहर से बड़े पैमाने पर लोगों का आगमन के कारण मिस्री सभ्यता अपने अंजाम तक पहुँची। वह खास तौर पर इस परिकल्पना की आलोचना करते हैं कि प्राचीन मिस्री और पश्चिम एशियाई सामी भाषाओं में जो समानताएँ हैं, वे मिस्र में बाहर से लोगों के आगमन के कारण हैं। उनके मुताबिक इसमें कोई असामान्य बात नहीं है, क्योंकि दक्षिण पश्चिम एशिया और उत्तर अफ्रीका के एक बड़े भूभाग में बोली जाने वाली अनेक प्राचीन भाषाओं का साझा स्रोत है। चाहे जो भी मामला हो, जैसा कि बुत्जर कहते हैं, बंजरीकरण की तेज होती प्रक्रिया के कारण नील घाटी चारों तरफ़ से रेगिस्तानों से पश्चिमी रेगिस्तान, पूर्वी रेगिस्तान, नूबियाई रेगिस्तान पूरी तरह घिर गई। पश्चिम एशिया, नूबिया और सहारा से उसका संपर्क खत्म हो गया। साथ ही घाटी की बंद प्रकृति ने उसे ज़्यादा समरूपता और संबद्धता दी, जिससे ऊपरी और निचले मिस्र के एकीकरण में मदद मिली।
पार्ट टू। प्राचीन मिस्री इतिहास में 3100 ईसा पूर्व राजवंश काल की शुरुआत को रेखांकित करता है। हम मानेथो के ऐतिहासिक विवरण से उस काल के राजनीतिक इतिहास की कुछ जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मानेथो सिकंदर महान के आक्रमण के बाद मिस्र पर यूनानी राज के दौर में रहने वाला एक पुजारी था। हमें यह बात ध्यान में रखना चाहिए कि मानेथो का मिस्र का इतिहास मिस्र के एकीकरण के करीब 2800 साल बाद लिखा गया है। बहरहाल प्राचीन ग्रंथों के बारे में उसे जानकारी थी, जिनको आधार बनाकर उसने अपना ग्रंथ तैयार किया था। आधुनिक इतिहासकारों ने प्राचीन मिस्र का कालक्रम तय करने में मानेथो के इतिहास को बड़ा उपयोगी पाया है। मानेथो की ढेर सारी बातों की पुष्टि पुरातात्विक साक्ष्यों और अन्य स्रोतों से हो गई है। मानेथो ने मिस्र के एकीकरण से लेकर सिकंदर की जीत तक वहाँ राज करने वाले हैं। राज करने वाले 31 राजवंशों को सूचीबद्ध किया। उसने उन राजवंशों का वर्गीकरण अनेक कालों में, मसलन पुरानी बादशाहत, मध्य बादशाहत और नई बादशाहत और इनके बीच के कालों, पहला मध्यवर्ती काल, दूसरा मध्यवर्ती काल इत्यादि में किया। पेज निन्यानवे। आधुनिक इतिहासकार मानेथो के इस काल निर्धारण पर अभी अमल कर रहे हैं। काल निर्धारण का यह तरीका सुविधाजनक है, क्योंकि किसी खास राजवंश में परिवर्तन के साथ ही हमेशा अनिवार्य रूप से भारी राजनीतिक, सामाजिक परिवर्तन नहीं होते हैं। प्रारंभिक मिस्री सभ्यता पर हमारी चर्चा मुख्यतः प्रारंभिक राजवंशीय काल या पुरातन काल और पुरानी बादशाहत तक सीमित रहेगी। प्रारंभिक राजवंशीय काल के दौरान मिस्र पर पहले और दूसरे राजवंश करीब 3100 से 2686 ईसा पूर्व तक ने राज किया। उसके बाद पुरानी बादशाहत तीसरे राजवंश से छठे राजवंश करीब 2686 से 2161 ईसा पूर्व का दौर आया। छठे राजवंश के बाद थोड़े अरसे के लिए तस्वीर कुछ धुंधली हो जाती है। उसे पहला मध्यवर्ती काल करीब 2181 से 2133 ईसा पूर्व कहते हैं, जिसमें सातवां से दसवां राजवंश शामिल है। ग्यारहवें राजवंश से एक नया दौर शुरू होता है। यह मध्य बादशाहत करीब 2133 से 1786 ईसा पूर्व ग्यारहवां और बारहवां राजवंश है। बारहवें राजवंश के बाद एक और मध्यवर्ती काल, दूसरा मध्यवर्ती काल करीब सत्रह से पंद्रह ईसा पूर्व है, जिसके तहत तेरहवें से सत्रहवें राजवंश आते हैं। उसके बाद नई बादशाहत करीब पंद्रह से 1080 ईसा पूर्व अठारहवें से बीसवें राजवंश का दौर शुरू होता है। मानेथो ने राजवंशों के एकान्वयिक राज्यारोहण यूनिलाइनियर सक्सेशन दर्ज किए हैं, लेकिन ऐसे दौर भी संभव हैं जब मिस्र के विभिन्न हिस्सों पर अलग अलग राजवंश एक ही समय राज कर रहे हों। मानेथो की सूची में ऐसे राजाओं का कोई ज़िक्र नहीं है। मानेथो के मुताबिक मिस्र का एकीकरण मेनेस नामक एक राजा के हाथों हुआ। अभी यह निश्चित नहीं हो सका है कि मेनेस कोई ऐतिहासिक हस्ती है या नहीं। पुरातात्विक खुदाई ने नारमेर नामक एक राजा से जुड़े साक्ष्यों पर प्रकाश डाला है, जिसने संभवतः मिस्र के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई होगी। यह सुझाया जा रहा है कि नारमेर को दंत कथाओं के मेनेस के साथ चिन्हित किया जा सकता है। बदकिस्मती से पहले राजवंश का कोई विवरण नहीं बचा है। हम बस इतना जानते हैं कि पहले दो राजवंश ऊपरी मिस्र के थिनिस शहर से आए थे, इसीलिए वे थिनिसी राजवंश भी कहलाते थे। पहले राजवंश ने ऊपरी और निचले मिस्र का एकीकरण किया। यह एकीकरण संभवतः नारमेर जो हो सकता है कि मेनेस हो का काम था। इस घटना की स्मृति तमाम मिस्री शासकों को ऊपरी और निचले मिस्र दोनों के राजा के पदनाम से सुशोभित करने की परंपरा में संरक्षित की गई। इस एकीकरण के प्रतीक के रूप में राजा दो दो ताज पहना करते थे। सफ़ेद ताज ऊपरी मिस्र का और लाल ताज निचले मिस्र का प्रतिनिधित्व करता था। राजा सर्वशक्तिमान सम्राट फैरोह होते थे। शब्द फैरोह प्राचीन मिस्री शब्द पेर ओ या पेर आ का हिब्रू रूप है, जिसका अर्थ होता है विशाल घर। यह महल का एक संकेत था। पेज सौ। हालाँकि पहला राजवंश दीर्घकालीन आधार पर मिस्र का एकीकरण करने में कामयाब रहा। राजवंश के काल से पहले भी इस तरह के प्रयास अवश्य हुए होंगे। राजवंश काल के पहले से ही राज्य निर्माण चल रहा था। नील घाटी में अनेक छोटे मोटे राज्य उभर आए थे। उन पर सरदारों का राज था, जिनका अपेक्षाकृत छोटे भूभाग पर नियंत्रण था। यह प्रतीत होगा कि लघु राज्यों के गठबंधन की प्रक्रिया से और या उन्हें जीत कर बड़ी क्षेत्रीय इकाइयाँ बनी जो अंततः घाटी के राजनीतिक एकीकरण तक गईं। एकीकरण के बाद भी लंबे अरसे तक लघु राज्य प्रांतीय प्रशासनिक इकाइयों के रूप में टिके रहे। यूनानी उन प्रशासनिक इकाइयों को नोम नोम के लिए प्राचीन मिस्री शब्द स्पत था कहते थे। राजवंश काल में नोम स्थिर इकाइयाँ थीं जिनका सुस्पष्ट क्षेत्र था। इन नोम के प्रांतीय अभिजात्य काफ़ी शक्तिशाली थे। नोम के अपने प्रतीक थे जो अक्सर जानवरों के चिन्ह होते थे। ये चिन्ह मूलतः संबंधित नोम से बसे प्रभुत्वशाली कबीलों के गण चिन्ह होते थे। इस तरह राजवंश काल के नोम की जड़ें पूर्व के लघु राज्यों में थी। एकीकरण के बाद उन लघु राज्यों को नोम के रूप में प्रशासनिक ढांचा में समाहित कर लिया गया। अनेक मामलों में नोम के क्षेत्र राजवंश काल से पहले के लघु राज्यों से एक रूप थे। हम राजवंश से पहले के काल में उभर आए लघु राज्यों की संख्या का आकलन करने की स्थिति में नहीं है, लेकिन यह ज्ञात है कि एकीकरण के समय 42 नोम थे। उनमें से 22 नोम ऊपरी मिस्र में और 20 निचले मिस्र में थे। यह संभव है कि ऊपरी और निचले मिस्र के विलय से बहुत पहले ऊपरी मिस्र का राजनीतिक एकीकरण हो गया था। ऊपरी मिस्र के नेखेन में खुदाई ने अति विशाल स्थापत्य वाला एक प्राचीनतम स्थल उजागर किया है। यूनानी उस नगर को हायेराकोनपोलिस बाज का शहर कहते थे। वह राजवंश काल के पूर्व एकीकृत ऊपरी मिस्र की राजधानी हो सकता है। संयोगवश मानेथो ने शहरों और राजाओं के लिए यूनानी शब्द का इस्तेमाल किया है और कभी-कभी इसके कुछ हद तक उलझन हो सकती है। पहले राजवंश के राजाओं ने ऊपरी और निचले मिस्र के संधि स्थल पर स्थित मेम्फिस में अपनी राजधानी स्थापित की। मेम्फिस इस प्राचीन नगर के अवशेष आधुनिक काहिरा के ठीक दक्षिण में स्थित है। कई सदियों तक मिस्र की राजधानी रहा। दरअसल इस शहर ने समूचे देश को नाम दिया। इजिप्ट मेम्फिस के प्राचीन मिस्री नाम हिकुप्तेह से मान लिया गया है। उस वक्त तक समूची नील घाटी में अनेक बड़े शहरी केंद्र उभर आए थे।
उनमें से कई किलाबंद थे। गिरजई संस्कृति पूर्व राजवंश काल के आखिरी दौर में विकसित ज़्यादातर शहरी केंद्र ऊपरी मिस्र में स्थित थे। उनमें हायराकोनपोलिस, नेखेन, एबिदोस, थिनिस, ओम्बोस, नकदा, एल्काब और कोप्तोस शामिल हैं। फपरी मिस्र में साइस और बुतो थे। पेज 101 करीब 3200 ईसा पूर्व तक मिस्र ने एक लिपि विकसित कर ली थी। इस लिपि को चित्रलिपि हेरोग्लिफ कहते हैं, जिसका अर्थ होता है पवित्र नक्काशी। प्राचीन यूनानी जब मिस्र पहुँचे तो उन्होंने मंदिरों या मकबरों में पत्थरों पर इस लिपि में इबादत खुदी देखी। इस कारण उन्होंने उस लिपि को पवित्र नक्काशी कहना शुरू कर दिया। मिस्री लिपि में इस्तेमाल होने वाले संकेत सुमेरी कीलाक्षर लेखन से बेहद भिन्न है। फिर भी दोनों लिपियों में कोई संकेत किसी वस्तु या ध्वनि, यहाँ तक कि किसी विचार का सूचक हो सकता है। लेखन की यह पद्धति रेबुस सिद्धांत पर आधारित बताई जाती है, जिसमें वस्तुओं, शब्दों या अक्षरों को निरूपित करने के लिए चित्रलेख, समुच्चय या संकेत का इस्तेमाल होता है। यह लिपि करीब 3500 साल तक इस्तेमाल में रही। मिस्रवासी इस लिपि का एक थोड़ा संशोधित रूप का भी इस्तेमाल करते थे, जिसे पुरोहिती हेरेटिक लिपि कहते हैं। पुरोहिती लिपि चित्रलिपि के ही समान थी, लेकिन उसमें संकेत सरल थे, वे ज़्यादा गोल थे और कम जटिल थे। पुरोहिती लिपि रोज़मर्रा के इस्तेमाल के लिए उपयुक्त थी, खासकर जब जब ब्रश से पपाइरस पपाइरस पौधे से निर्मित कागज़ सदृश लेखन सामग्री पर कोई लंबा दस्तावेज़ तैयार करना हो। पुरातन मिस्र अत्यंत अत्यंत वर्ग विभाजित समाज था, जिसका शासन फैरोह के इर्द गिर्द एकत्रित एक छोटे से अभिजात वर्ग के हाथों में था। ऊपरी और निचले मिस्र के बेशुमार अधिशेष पर इस शासक वर्ग की पकड़ थी। एक कालखंड में नील घाटी के राजनीतिक एकीकरण ने नील नदी को केंद्रीकृत भंडारण और पुनर्वितरण के लिए अधिशेष के परिवहन का प्रमुख राजमार्ग बना दिया। फेरो के नाम पर अधिशेष का एक बहुत बड़ा हिस्सा नजराने के रूप में हड़प लिया जाता था और राज परिवार के सदस्यों, पुरोहितों, नौकरशाही और सेना के बीच बांट दिया जाता था। इस नजराने ने एक निरंकुश सम्राट के रूप में फेरोह की स्थिति और पुख्ता की राजवंश से तुरंत पहले के काल तक में सामाजिक स्तरीकरण के साक्ष्य मिले हैं। हायराकोनपोलिस, नकदा और एबिदोस की कब्रें एक धनाढ्य अभिजात वर्ग की मौजूदगी जताती हैं। कुछ शासकों, कुछ मकबरे शासकों और उनके परिवारों के थे। फेरो के अधीन एक लंबा चौड़ा प्रशासकीय ढांचा था, जिसमें एक विशाल नौकरशाही शामिल थी। नौकरशाही के महत्वपूर्ण कार्यों में से एक सिंचाई की देखरेख थी। शुरुआती दौर से ही अदज मेर शाब्दिक अर्थ नहर खोदने वाला नामक एक अधिकारी का ज़िक्र है, जिसके जिम्मे सिंचाई का कार्य था। समय के साथ उस अधिकारी का महत्व बढ़ता गया। बाद में हम पाते हैं कि अदज मेर शब्द का इस्तेमाल प्रांतीय गवर्नरों की उपाधि के रूप में भी होने लगी। नील नदी में आने वाली वार्षिक बाढ़ों पर मिस्त्री कृषि की नितांत निर्भरता के मद्देनजर राज्य के लिए नदी के जलस्तर की स्थिति से खुद को अवगत रखना ज़रूरी था। इस मकसद के लिए प्रशासन की एक शाखा परे मुँह थी, जिसका काम जलस्तर दर्ज करना और उसकी खबर देना था। पेज 102 नील नदी में हर वर्ष बाढ़ आने का मुख्य कारण इथोपियाई पठार पर होने वाली मानसूनी वर्षा है, जहाँ मुख्य नील नदी की एक शाखा नीली नील ताना झील से फूटती है। वर्षा के कारण जल स्तर ऊपर चला जाता है। मिस्र में जून से नदी का जल स्तर चढ़ने लगता है और सितंबर तक यह अपने उच्चतम बिंदु तक पहुँच जाता है। उसके बाद नील नदी का जल स्तर गिरने लगता है। अक्टूबर नवंबर में बीज बोए जाते हैं जब बाढ़ उतरना शुरू करती है और खेतों से पानी का निकास हो चुका होता है। अगस्त से लेकर जनवरी तक नील का इस्तेमाल सिंचाई के लिए किया जा सकता है और पानी खेतों तक ले जाया जा सकता है। फरवरी तक नदी का जल स्तर बहुत गिर जाता है और सिंचाई करना संभव नहीं रहता है। कृषि चक्र को तीन काल में विभाजित किया गया था, अखेत या बाढ़, पेरेत या अंकुरण और चेमू या कटाई। यहाँ यह ध्यान देना महत्वपूर्ण है कि वार्षिक बाढ़ और खेती के काल में तालमेल था। यह विशेषता हमें मेसोपोटामिया में नहीं मिलती। यह मिस्र में सिंचाई को अपेक्षाकृत एक आसान काम बना देता है। मेसोपोटामिया में स्थानीय स्थितियों के हिसाब से सिंचाई पर भरपूर ध्यान देना पड़ता था, लेकिन मिस्र में सिंचाई के लिए सिर्फ़ सरसरी तौर पर देखरेख की ज़रूरत थी। मिस्र में कुल मिलाकर बाढ़ का एक नियमित चक्र था, लेकिन जल स्तर में कमी बेशी हो सकती थी। छह फुट ऊपर या नीचे का फ़र्क समस्याएँ खड़ी कर सकता था। अगर नदी सामान्य बाढ़ स्तर से छह फुट ऊपर चला जाता तो ग्रामीण अंचलों में जल जमाव हो जाता, जिसके कारण खेती के कामकाज में विलंब हो जाता। दूसरी तरफ़ अगर स्तर सामान्य से छह फुट कम रहता तो वह सिंचाई के लिए अपर्याप्त होता। नतीजतन नील नदी का जल स्तर मिस्र, मिस्री राज्य के लिए बड़ी चिंता का विषय रहा करता था। यह वार्षिक बाढ़ की स्थिति पर पूरी नज़र रखता था ताकि फ़सल की प्रकृति निर्धारित की जा सके। पार्ट थ्री। यह पुरानी बादशाहत का दौर था जब मिस्री सभ्यता ने प्रौढ़ अवस्था में प्रवेश किया। मिस्री सभ्यता और संस्कृति पर कई सदियों तक पुरानी बादशाहत की उपलब्धियों का गहन असर रहा। इस काल में फैरोह के नेतृत्व में मिस्री शासक वर्ग ने अपनी सत्ता और मज़बूत की। इससे उन्हें देश के विशाल संसाधन पर अपना नियंत्रण बढ़ाने का मौका मिला। अब तक फैरोह भगवान के रूप में सुदृढ़ता से स्थापित हो चुका था। पुरातन काल में भी फैरोह को दिव्य पुरुष के रूप में पेश किया जाने लगा था। हमें यह ध्यान देना चाहिए कि मिस्र के राजा की तुलना में पुरोहितों की भूमिका आमतौर पर गौण रही है। पेज 103 राजा स्वयं ही देवता के रूप में पूजा जाता था। पुरानी बादशाहत के दौर में फैरोह की पूजा उपासना से जुड़े विस्तृत कर्मकांडों में इजाफा हुआ। फैरोह की उपासना को जोरदार ढंग से बढ़ावा दिया गया और उसने मिस्री धर्म में एक महत्वपूर्ण जगह बना ली। अनेक प्रमुख मिस्री देवी देवताओं को धीरे धीरे फैरोह की उपासना से जोड़ा गया। इसने मिस्री शासकों को अभूतपूर्व रूप से सर्वशक्तिमान बना दिया। पुरानी बादशाहत के पुरातात्विक अवशेष हमें उस दौर के राज्य और समाज की कुछ विशेषताओं को जानने समझने में मदद करते हैं। उस वक्त के सर्वाधिक प्रभावशाली इमारत शाही मकबरे हैं। फैरोह के दफन के लिए विशाल स्मारकों के निर्माण की परंपरा तीसरे राजवंश के काल में जोसर के सीढ़ी दर सीढ़ीदार पिरामिड के निर्माण के साथ शुरू हुई।
जोसर तीसरे राजवंश का संस्थापक था। उसने अपनी ही अंत्येष्टि के लिए सक्कारा मेम्फिस के निकट में एक विशाल स्मारक बनवाया। उससे पहले फैरोह भूमिगत विशाल कब्रिस्तानों में दफन होते थे, जिन्हें मस्तबा कहते थे। जोसर के समय से ज़मीन के ऊपर ही मकबरा बनाया जाने लगा। जोसर के पिरामिड ने मिस्री स्थापत्य में क्रांति ला दी। उसका मकबरा पूरी तरह पत्थरों से बना है। वह अब तक बचा रहने वाला ऐसा प्राचीनतम मिस्री स्मारक है जो पूरी तरह पत्थरों से बना है। पत्थरों को इतनी कुशलता से सजाया गया है कि इमारत के सभी चारों तरफ़ विशाल सीढ़ियाँ बन गई हैं। सीढ़ियों के इस तरतीब ने ढांचा को एक पिरामिड नुमा शक्ल दे दी। माना जाता है कि इस पिरामिड की रूपरेखा इम्होतेप ने बनाई, जिसका नाम उस पर खुदा है। एक स्थापत्यविद के रूप में एक इम्होतेप की ख्याति सदियों तक यूनानी शासन तक बनी रही। इम्होतेप का दर्जा बढ़ाकर देवताओं के समकक्ष कर दिया गया। मिस्रवासी और बाद में यूनानी भी उसकी पूजा करने लगे। यूनानियों ने इम्होतेप को इलाज के देवता अक्लेपियोस के साथ चिन्हित किया। जोसर के उत्तराधिकारियों के तहत पिरामिडों का स्थापत्य विकसित होकर सीढ़ीदार पिरामिड से विशुद्ध पिरामिड तक पहुँचा। चौथे राजवंश के काल में यह स्थापत्य कला अपनी बुलंदी पर पहुँची। आधुनिक काहिरा के निकट गिरजा, गिजा में स्थित चौथे राजवंश काल के पिरामिड हर किसी को आश्चर्यचकित कर देते हैं। आकार के हिसाब से ये स्मारक प्राचीन विश्व की बेमिसाल कृतियाँ हैं। चौथे राजवंश के पिरामिड फेरोहों की अनूठी हैसियत उजागर करते हैं, जो उसे मिस्री शासक वर्ग के बीच हासिल थी। वे मिस्री वर्ग के पास मौजूद विशाल संसाधन का भी द्योतक हैं। गिजा समूह के दो सबसे शानदार पिरामिड चेयोप्स या खुफू चौथे राजवंश का दूसरा शासक और उसके उत्तराधिकारियों में से एक चेफ्रेन या खाफरे के हैं। खुफू जिस पिरामिड में दफन है, उसका आधार वर्गाकार है, जिसके हर भुजा की लंबाई 235 मीटर है। यह 146.5 मीटर ऊँचा है। खाफरे के पिरामिड का आधार 215.25 वर्ग मीटर है और वह 143.5 मीटर ऊँचा है। पेज 104 इन पिरामिडों की विशालता का अंदाज़ा इस तथ्य से लगाया जा सकता है कि उनमें से हर एक के निर्माण में पत्थरों के कम से कम 20 लाख बड़े बड़े टुकड़े इस्तेमाल किए गए। औसतन एक टुकड़े का वज़न करीब ढाई टन है। ये पिरामिड उच्च स्तर के स्थापत्य कौशल के नमूने हैं। उनके डिज़ाइन में परिशुद्ध गणितीय गणना थी। यह महज सौंदर्य बोध का मामला नहीं था और इस परिशुद्धता के बगैर स्थापत्य की दृष्टि से इमारत का संभव, इमारत का निर्माण संभव नहीं था। अन्यथा जैसा कि उनका वज़न, रूप और आकार था, ये इमारत एकदम ढह जाते। यह आकलन किया गया है कि हर एक पिरामिड के निर्माण में एक साथ कम से कम दस हज़ार लोगों के श्रम की ज़रूरत पड़ी होगी। मजदूरों को पिरामिड के निर्माण के लिए तब तलब किया जाता था जब खेत नील नदी के पानी में डूबे होते और कृषि से संबंधित कोई कामकाज नहीं चल सकता था। निर्माण कार्य कई मौसमों के बीच फैले होते। कुछ इतिहासकारों की राय है कि पिरामिड निर्माण में जबरिया श्रम नहीं लगा था, बल्कि वह ढीले मौसम में किसानों को रोजी रोटी मुहैया कराने का तरीका था। बहरहाल इस कार्य के लिए ज़रूरी कठोर श्रम को देखते हुए मजदूरों को गोल बंद करने में ज़ोर ज़बरदस्ती ज़रूर की गई होगी। हमें ध्यान में रखना चाहिए कि इतनी भारी संख्या में मजदूरों को पिरामिड में लगाने का मतलब एक बड़ी श्रम शक्ति को आर्थिक रूप से उत्पादक गतिविधियों से हटाना था। वैसे भी इतने बड़े पैमाने पर मकबरे बनाना मिस्र के संसाधनों की बर्बादी थी। यह शायद ही आश्चर्य की बात हो कि खाफरे के उत्तराधिकारी मेनकुरे माइसरनियस के द्वारा निर्मित पिरामिड स्थापत्य के हिसाब से निम्नतर और आकार की दृष्टि से बहुत छोटा, सिर्फ़ बासठ मीटर ऊँचा और 108.4 वर्ग मीटर आधार वाला है। मेनकुरे के बाद पिरामिड निर्माण में समग्र रूप से ह्रास हुआ। चौथे राजवंश के बाद एक लंबे अरसे तक मिस्त्री अर्थव्यवस्था स्मारकों की इस तरह की फिजूल खर्ची बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। बाद के काल के कुछ प्रमुख राजवंशों ने विशाल मकबरे बनवाए, लेकिन उनका स्वरूप बहुत भिन्न था और ज़ोर राजाओं की विशालकाय प्रतिमाएँ बनाने पर चला गया। पिरामिड मूलतः ऐसी इमारत थे जिनमें संबंधित फैरोह की लाश दफन की गई थी। दफन के साथ एक उल्लेखनीय कर्मकांड जुड़ा था। इस कर्मकांड का मकसद मृत फैरोह को पुनर्जन्म के लिए सक्षम बनाना था।
एक मिथक गढ़ा गया, जिसके अनुसार मौत के साथ फैरोह का जीवन पूरी तरह खत्म नहीं हो जाता। यह माना गया कि मृत्यु के बाद भी फैरोह की ज़िंदगी होती है, लेकिन इस मरणोत्तर जीवन या मृत्यु के बाद जीवन को सहज करने के लिए दफन से संबंधित कुछ जटिल अनुष्ठान करने पड़ते थे। इस अनुष्ठान का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग मृत शरीर को संरक्षित रखना था। शरीर के अंदरूनी अंग निकाल लिए जाते थे और शरीर पर कुछ जड़ी बूटियों तथा रसायनों का लेप लगा दिया जाता था। उसके बाद उसे पट्टीनुमा कपड़े के टुकड़े में लपेट दिया जाता था। इस प्रक्रिया को सामान्यतः ममीकरण कहते हैं। पेज 105 ममीकृत शव को एक कक्ष में बंद कर पिरामिड या अन्य प्रकार के मकबरों में रखा जाता था। उसके साथ मृत फैरोह से जुड़ी विभिन्न वस्तुएँ भी वहाँ रखी जाती थीं। मरणोत्तर जीवन में गमन में मदद करने के लिए मकबरा में एक अनुष्ठान पोत रखा जाता था। फैरोह के मरणोत्तर जीवन की अवधारणा ओसिरिस के मिथक से जुड़ी है, जिसकी हम थोड़ी चर्चा पहले कर चुके हैं। मृत फैरोह को ईश्वरानुग्रह प्राप्त मृतकों के देवता ओसाइस के साथ चिन्हित किया जाता था। मिथक के कुछ और पहलू यहाँ पेश किए जा सकते हैं। राजवंश से पहले के काल में ओसिरिस असार की व्यापक तौर पर पूजा होती थी। उसकी उपासना पहले कृषि से जुड़ी थी। ओसिरिस को वनस्पति का देवता माना जाता था। ऐसा माना जाता था कि उसने मानव को कृषि करना सिखाया और उन्हें गेहूँ, रोटी और जौ की शराब से परिचित कराया। ऐसा लगता है कि ओसिरिस मिस्र के डेल्टा क्षेत्र में बेहद लोकप्रिय था, जहाँ बुसिरिस इस उपासना का मुख्य केंद्र बन गया था। उसकी उपासना के और भी केंद्र थे और राजवंश काल में एबिदोस उसके मुख्य केंद्र के रूप में उभरा। मिस्री पौराणिकी के अनुसार ओसिरिस एक इंसाफ पसंद और अच्छा देवता था, जो पूरे विश्व पर शासन करता था। ओसिरिस का एक भाई सेत था, जो उससे डाह करता था। सेत ने ओसिरिस की हत्या का षड्यंत्र रचा, उसकी योजना कामयाब रही और ओसिरिस मारा गया। ओसिरिस की पत्नी आइसिस ने अपने पति की लाश देखी।
उसके प्रयास से ओसिरिस का पुनर्जन्म हुआ। पुनर्जन्म के बाद ओसिरिस ईश्वरानुग्रह प्राप्त मृतकों का देवता बन गया और उसने मृत्यु लोक पर राज किया। ओसिरिस की मृत्यु के बाद आइसिस ने एक बेटे को जन्म दिया। होरस और ओसिरिस और इसिस का बेटा था। जब होरस बड़ा हुआ, उसने सेत को मारकर अपने पिता की हत्या का बदला लिया। सेत के साथ संघर्ष में विजयी होने के बाद देवताओं की सहमति से होरस अपने पिता की गद्दी पर बैठा। तमाम शासक फैरोहों को होरस के साथ चिन्हित किया जाता था। होरस को शुरू में बाज गण चिन्ह की उपासना से जोड़ा जाता था। अंततः बाज सभी फैरोहों का प्रतीक बन गया। हमेशा बाज को चित्रित कर उन्हें इंगित किया गया। इस तरह हर शासक फैरोह को होरस का रूप माना जाता था। मिस्री राजाओं का देवत्व स्थापित करने के लिए जीवित फैरोह को होरस के साथ और मृत फैरोह को ओसिरिस के साथ चिन्हित किया गया। ओसिरिस के रूप में फैरोह के पुनर्जन्म का मिथक इस विश्वास को पुख्ता करता था कि राजा अमर है। फैरोहों के पुनर्जन्म से जुड़े तमाम अनुष्ठानों को इसी संदर्भ में देखना चाहिए। पिरामिडों और अन्य शाही कब्रिस्तानों या मकबरों की एक विचारधारात्मक भूमिका थी। वे मृत्यु और मरणोत्तर जीवन को लेकर मिस्रवासियों के जुनून का नतीजा नहीं थे। अगर यह मामला होता तो दफन करने का यह तरीका समाज के तमाम हिस्सों में होता, लेकिन ज़्यादातर मिस्त्री आडंबरहीन कब्रों में दफन किए गए। गरीबों की कब्रें एक संकरा गड्ढा होती थी जिसमें शव के घुटनों को मोड़कर बड़ी लापरवाही के साथ डाल दिया जाता था। पेज 106 फैरोहों ने लोगों पर रोब जमाने और उन्हें यह जताने के लिए विशाल काय स्मारक बनवाए थे कि फैरोह कोई मामूली इंसान नहीं, बल्कि शक्तिशाली देवता है। यह अंदाज लगाना मुश्किल नहीं है कि खुफू और खाफरे के पिरामिडों ने लोगों पर क्या प्रभाव डाला होगा। ये पिरामिड कोई अलग थलग ढांचे नहीं थे, वे बहुत बड़े परिसरों के हिस्से थे जिनमें मंदिर स्थित थे। उन मंदिरों में पुरोहित लगातार कर्म कांडों में लगे रहते थे। खाफरे के पिरामिड परिसर के साथ स्थापत्य की एक विशाल बेहद असामान्य कृति जुड़ी थी जो स्फिंक्स के नाम से जानी जाती है। स्फिंक्स एक ही चट्टान को काट कर बनाया गया है।
वह एक विचित्र प्राणी है जिसका सिर सिंह का और धड़ आदमी का है। उसका सिर फैरोह खाफरे का प्रतिनिधित्व करता है। फैरोह की उपासना के प्रचार प्रसार के लिए राज्य ने इन मंदिर सह मकबरा परिसरों की देखरेख पर बेशुमार संसाधन खर्च किए। चौथे राजवंश के बाद लोगों के दिमाग में यह बात मजबूती से बैठ गई कि फैरोह देवता हैं। मिस्री राज्य और उसको नियंत्रित करने वाला शासक वर्ग फैरोह की उपासना को स्थापित करने में अनवरत लगा रहा। शासक वर्ग बेहद शक्तिशाली था और उसकी शक्ति बहुत हद तक फैरोह की दैविक स्थिति से थी। हमें अवश्य याद रखना चाहिए कि पुरानी बादशाहत के काल में मिस्र में एक शक्तिशाली और केंद्रीकृत राज्य वजूद में आ चुका था। एक बहुत ही बड़े पैमाने पर वित्तीय प्रौद्योगिकी और मानव संसाधन जुटाने की अपनी क्षमता को लेकर बेहद आश्वस्त शासक वर्ग विशाल पिरामिडों के निर्माण का इतना महत्वाकांक्षी उपक्रम अपने हाथ में ले सकता है। फिर भी चौथे राजवंश काल के अंत तक देश के उत्पादक संसाधन की शासक अभिजात्य वर्ग की तलब हद पार कर चुकी थी। सीमांत क्षेत्रों पर दबाव बढ़ रहा था और संभवतः उसके कारण पर्यावरण का क्षरण हुआ और उत्पादकता गिरी। यह उन कारणों में से एक हो सकता है जिसके चलते पुरानी बादशाहत के अंत में केंद्रीकृत राज्य अति अल्प समय के लिए बिखर गया। पुरानी बादशाहत काल तक मिस्री राज्य नौकरशाही का एक व्यापक ढांचा विकसित कर चुका था, जो विविध प्रशासनिक काम कर रही थी। इस नौकरशाही में ने नजराने सुव्यवस्थित रूप से वसूल किए। नौकरशाही का एक अन्य प्रमुख काम सिंचाई से संबंधित कार्यों को संगठित एवं समन्वित करना था। नजरानों का ज़्यादातर हिस्सा कृषि से आता था। गेहूँ, जौ और पटसन जिससे कपड़ा बनाया जाता था, मुख्य फ़सलें थी। उसके अलावा मवेशी पालन कृषक अर्थव्यवस्था का एक अभिन्न हिस्सा था। मिस्त्री किसानों के लिए मिस्री दस्तावेजों में अक्सर मेत्रु शब्द का इस्तेमाल हुआ है, पर एक कर लगाकर उनसे जिसकी शक्ल में उनकी उपज वसूली जाती थी।
इस कर को मेजेद कहते थे और उसमें अनाज, रोटी, पटसन तथा जानवरों की खाल शामिल शामिल थी। मृत्यु कात के लिए भी उत्तरदायी थे। यह राज्य के लिए पिरामिडों का निर्माण इत्यादि या सिंचाई के मकसद से नहर या जलवाहिका खोदने और उनकी देखरेख करने के लिए कराया गया जबरिया श्रम था। कारीगर और दस्तकार सामान्यतः मंदिरों, महलों और धनी परिवार के घरों से जुड़े कारखानों से बंधे थे। हालाँकि निजी व्यापारी थे। राज्य खासकर धातु, लकड़ी और भोग विलास के सामान की खरीदारी के संबंध में प्रमुख व्यापारिक अभियान संगठित करता था। पेज 107 सरकार हर दो साल पर मवेशियों और कुछ हद तक ज़मीन के आकलन के लिए जनगणना कराती थी। जनगणना की आधुनिक अवधारणा के साथ उसका घालमेल नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर प्रांत या नोम के संसाधनों के कच्चे आकलन पर आधारित थी। हम नहीं जानते कि जनगणना कितनी सटीक और कितनी पक्की थी, लेकिन संभवतः यह किसी तरह से कर प्रणाली से जुड़ी थी। इस द्विवर्षीय जनगणना का प्रभावी राज्य में एक मुख्य हैसियत रखता था, जिसके शक्ल में वसूल किया गया कर देश के विभिन्न हिस्सों में स्थित केंद्रीय अन्नागार सेंट्रल ग्रैनरी में रखा जाता, जिसके रूप में अदायगी उन्हीं अन्नागारों में होती थी। पुरातन काल में ऊपरी और निचले मिस्र के लिए दो अलग अलग कोषागार थे। ऊपरी मिस्र के कोषागार को सफ़ेद घर और निचले मिस्र के कोषागार को लाल घर कहते थे। पुरानी बादशाहत के दौर में दोनों को मिलाकर एक केंद्रीय कोषागार गठित किया गया, जिसका नाम दोहरा सफ़ेद घर था। अन्नागार का प्रबंधन कोषागार करता था। वह प्राप्ति, अदायगी, नजराना, शाही खजाना और पटसन तथा खाल की वसूली का हिसाब किताब रखता था। जैसे जैसे केंद्रीकृत प्रशासन जटिल से जटिलतर होता गया, फेरो सरकार की दैनंदिन कामों की देखरेख के लिए एक मुख्यमंत्री नियुक्त करने लगे। मुख्यमंत्री की उपाधि ताती थी और वह आमतौर पर शाही परिवार का सदस्य होता था। प्रांतों में शुरू में नोम में सिंचाई संबंधित कार्यों के लिए नियुक्त अदज मेर धीरे धीरे शक्तिशाली होने लगा। अदज मेर वस्तुतः प्रांतीय सरकार का प्रमुख था। वह द्विवार्षिक जनगणना कराता था और न्याय करता था। नौकरशाही के निचले स्तर पर एक बड़ी संख्या में लिपिक थे जो चित्रलिपि पढ़ने और लिखने तथा विभिन्न प्रकार के सरकारी दस्तावेज़ तैयार करने के लिए प्रशिक्षित थे। हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि चित्रलिपि का ज्ञान समाज के एक छोटे से हिस्से, अधिकारी, पुरोहित, लिपिक और कुलीन तंत्र तक सीमित था। लोगों के व्यापक बहुमत को चित्रलिपि का ज्ञान नहीं था। मिस्री राज्य ने केंद्रीकृत नियंत्रण के लिए एक खासी कुशल प्रणाली विकसित कर ली थी, लेकिन एक प्राक आधुनिक राज्य के लिए एक खास बिंदु से आगे केंद्रीकरण मुश्किल थी। पेज 108 एक प्राक आधुनिक राज्य की ऐतिहासिक सीमाबद्धता के मद्देनजर प्राचीन मिस्र की सरकार को स्थानीय स्तर के सामान्य प्रशासन के लिए ग्राम स्तरीय संस्थाओं पर निर्भर होना पड़ा। हमारे पास मौजूद साक्ष्यों के अनुसार ग्राम परिषदों को पुरानी बादशाहत के दौर में सेह या जजात और मध्य बादशाह के दौरान केनबेत कहा जाता था। इन परिषदों के सदस्यों को सारू कहा जाता था, जो स्थानीय प्रतिष्ठित जन और कुछ लिपिक होते थे। दूसरे शब्दों में सारू या उन परिषदों के सदस्य गाँवों के प्रभुत्वशाली समूहों के लोग होते थे। सेह या जजात संभवतः प्राक राजवंश काल में थे। मिस्री राज्य के केंद्रीकरण के रुझानों ने उन संस्थाओं को खत्म नहीं किया। ये परिषद अब ग्राम प्रशासन में सरकार की मदद कर रहे थे। ग्रामांचलों में सारू राज्य का मुख्य आधार बन गया और उसने फैरोह का प्राधिकार बुलंद किया। पार्ट फोर। पहले हमने ही चर्चा पह, हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि राजवंश काल में मिस्र की आधिकारिक धार्मिक विचारधारा फैरोह की उपासना के इर्द गिर्द घूमती थी। फिर भी यह उपासना अपेक्षाकृत बाद में विकसित हुई और उसने मिस्री धर्म के अनेक पहलुओं, मसलन ओसिरिस की पूजा को अपनाया जो कहीं ज़्यादा पुराने थे। मिस्री धर्म की जड़ें अमराई और गिरजेई संस्कृतियों, बल्कि उससे भी पहले तक जाती हैं। मिस्र के शुरू के कृषक समुदाय मातृदेवियों की पूजा करते थे। उनकी अपनी जन क्षमताएँ उपासनाएँ भी थी। जैसे जैसे ये समुदाय कुलों और कबीलों में संगठित हुए, उन्होंने गण चिन्ह अपनाए जो संबंधित कुलों, कबीलों का प्रतीक था। जब कुल या कबीले नील घाटी में बसे, उन्होंने खुद को कुछ खास क्षेत्रों से जोड़ लिया। एक खास क्षेत्र में रहने वाले कुल या कबीले अपने गण चिन्ह को पवित्र मानते थे और वह प्राक राजवंश काल की उन संबंधित क्षेत्रीय इकाइयों के प्रतीक बन गए। मातृदेवी और प्रजनन क्षमता की उपासना के साथ साथ प्रकृति के कुछ तत्वों, सूर्य बंजर रेगिस्तान की पूजा आम थी। मेसोपोटामिया की तरह एक एकल एक रूप मिस्री धर्म के संदर्भ में चर्चा करना संभव नहीं है। हालाँकि मिस्र बहुत पहले राजनीतिक रूप से एकताबद्ध हो गया था। धार्मिक आस्थाओं और आचरण में बेहद विविधता थी। हमें पूरे देश को अपने दायरे में समेटने की कोशिश करने वाला राज्य समर्थित धर्म और कुछ खास नोम या नगरों में सिमटी स्थानीय उपासनाओं में फ़र्क करना चाहिए। आमजन के बीच अनेक आदिम आस्थाएँ कायम थी। वेपवावेत आसियुत नोम से जुड़ा एक भेड़िया देवता था। खेंतियामेंत्यु एबिदोस का एक गीदड़ देवता था और सोबेक थीबस का मगरमच्छ देवता था। सभी तीनों अब तक टिक पाए पुराने काल के गण चिन्ह होंगे। मिस्री धर्म की उत्पत्ति की प्रक्रिया सदियों तक जारी रही। इस क्रम में कुछ उपासनाओं का रंग रूप बदला और वे रूपांतरित हुई, जबकि अन्य गायब हो गईं। पेज 109 राजवंश काल में देवियों और मातृदेवी पूजा की महत्ता में आम गिरावट आई। मेसोपोटामिया पर अपनी चर्चा के क्रम में हमने देखा था कि कैसे यह प्रक्रिया पितृसत्तात्मक समाज के उद्भव से जुड़ी है। देवियाँ या तो पूरी तरह खत्म हो गईं या फिर देवताओं के अधीन कर दी गईं। कुछ मामलों में वे प्रमुख देवताओं की सहचरी कंसार्ट बन गईं। इस तरह इसिस एक पत्नी के रूप में ओसिरिस से जुड़ गई। उसी तरह सिंह के सिर वाली देवी सेखमात मेम्फिस के मुख्य देवता पिता की सहचरी बन गई। पिता ऐसा देवता था जिसे पूरे राजवंश काल के दौरान और यहाँ तक कि उस समय भी बड़ी संख्या में लोग पूजते रहे, जब मेम्फिस राजधानी नहीं रहा। पिता के भक्तों में शिक्षित अभिजात्य वर्ग के लोगों के अलावा कारीगर भी शामिल थे। एक प्रवृत्ति थी दो या तीन देवी देवता को जोड़कर उन्हें एक परिवार की शक्ल देने की। हमने ओसिरिस परिवार, ओसिरिस, इसिस, होरस का एक पति, पत्नी और पुत्र के रूप में ज़िक्र किया है। एक अन्य चर्चित देव परिवार पिता सेखमात सहचरी और नेफरतुम पुत्र का है। हम पाते हैं कि अलग अलग उपासनाओं को एक साथ लाने के क्रम में एक सामाजिक इकाई के रूप में परिवार पर ज़ोर बढ़ा। मिस्री धर्म में एक और रोचक विशेषता ऐसी अनेक देवी देवताओं की उपस्थिति थी, जिनका एक हिस्सा जानवरों का आमतौर पर सिर और दूसरा मानव का था। अरसा फेस हेराक्यूल हेरा हेराक्ल्यू पोलिस का मेढ़ा के सिर वाला देवता था, जबकि सोकार मेम्फिस क्षेत्र में पूजा जाने वाला बाज के सिर वाला देवता था। राज्य स्तर पर मिस्री धर्म की सर्वाधिक प्रमुख विशेषता सूर्य देवता की पूजा थी। तीसरे राजवंश के काल से फैरोहों ने इस या उस रूप में सौर उपासना को संरक्षण दिया। सौर उपासना ने अन्य उपासनाओं को भी अपना लिया। पुरातन काल में बाज के रूप में होरस की पूजा ने प्रमुखता ग्रहण कर ली, जबकि विभिन्न आस्थाएँ अब भी अपने वर्चस्व के लिए संघर्ष कर रही थीं। दूसरे राजवंश के छठे राजा पेरिबसेन के शासनकाल के साक्ष्य दिखाते हैं कि पुरातन काल के अंतिम दौर में सेत की पूजा फिर से शुरू करने के लिए गंभीर प्रयास किए गए, जैसा कि एमरी इंगित करते हैं। इस चरण में होरस ओसिरिस की उपासना से पूरी तरह नहीं जुड़ा था। पुरानी बादशाहत के दौर में जाकर होरस को ओसिरिस परिवार के साथ जोड़ने और सेत को दुष्ट के रूप में पेश करने की प्रक्रिया पूरी हुई। ठीक उसी समय सूर्य देवता रे आधिकारिक धर्म का आधार बना। ओसिरिस और रे की पूजा के संबंध में सूचनाओं का एक प्रमुख स्रोत पिरामिडों के अंदर खुदी धार्मिक इबारत है। वे पिरामिड आलेख के रूप में जाने जाते हैं। सबसे पुराने पिरामिड आलेख पाँचवें राजवंश करीब 2300 ईसा पूर्व के हैं। पिरामिड आलेख विश्व के प्राचीनतम धर्म ग्रंथ हैं। पेज 110 रे की शाही पूजा की प्रवृत्ति ने जोसर के काल में प्रमुखता ग्रहण की। धीरे धीरे एक धर्मशास्त्र थियोलॉजी विकसित हुआ, जिसमें रे, ओसिरिस, होरस और फेरोहों को देवकुल में जगह दी गई। उसके लिए जो वंशावली सृजित की गई, उसमें ओसिरिस और होरस को सूर्य देवता रे का वंशज दिखाया गया। इस तरह दैवी फेरोह को रे के साथ साथ ओसिरिस और होरस से भी जोड़ा गया। चौथे राजवंश तक रे की पूजा पूरी तरह स्थापित हो गई। इस उपासना ने ढाई हज़ार साल तक मिस्री धर्म में अपनी प्रमुखता बरकरार रखी। बेशक इस लंबे दौर में उसकी पूजा के तरीके में अनेक तब्दीलियाँ आईं। समय के विभिन्न बिंदुओं पर रे को अलग अलग देवी देवताओं के साथ जोड़ा गया। यह राजनीतिक तब्दीलियों का सीधा नतीजा था। जब नए समूह सत्ता में पहुँचते हुए रे की पूजा के साथ जोड़कर अपनी उपासना को बढ़ावा देना चाहते, यह स्थानीय देवी देवताओं को रे के अवतार में बदल देने के तरीके के तरीका से अमल में लाया गया। मिसाल के तौर पर आमोन को आमोन रे में, आतुम को आतुम रे में और सोबेक को सोबेक रे में बदला गया। यह फार्मूला स्थानीय देवी देवताओं को व्यापकता प्रदान करने का आसान तरीका था। हम पहले चर्चा कर चुके हैं कि मिस्र में पुरोहितों के पास आमतौर पर कोई प्रत्यक्ष राजनीतिक शक्ति नहीं थी। फिर भी उन्होंने राजनीतिक ढांचा में महत्वपूर्ण विचारधारात्मक भूमिका निभाई और संकट के समय में उनका समर्थन बेहद ज़रूरी हो सकता था। पुरानी बादशाहत के दौर में हेलियोपोलिस के पुरोहितों को एक विशेष दर्जा प्राप्त था। हेलियोपोलिस मेम्फिस के निकट स्थित नगर था। आतुम नगर का मुख्य देवता था। हेलियोपोलिस के पुरोहितों ने एक बहुत पुराने देवता, सूर्य देवता रे के साथ आतुम को सफलतापूर्वक चिन्हित कर दिया। इस जुड़ाव के माध्यम से उन्होंने आतुम को व्यापक रूप से स्वीकार्य बना दिया। हेलियोपोलिस के पुरोहितों ने राज्य के साथ खुद को दृढ़ता से जोड़कर अपनी स्थिति मज़बूत कर ली। आतुम रे पुरानी बादशाहत के दौर में प्रधान उपासना रही। जब चौथे राजवंश के बाद राजनीतिक संकट का एक लंबा दौर चला और फैरोहों की शक्ति क्षीण पड़ी। हेलियोपोलिस के पुरोहित राजनीतिक रूप से शक्तिशाली बन गए। पाँचवें और छठे राजवंश के अंतर्गत हेलियोपोलिस ने अपना प्रभाव बढ़ा लिया। छठे राजवंश के पतन के साथ ही पुरानी बादशाहत का अंत हो गया। प्रथम मध्यवर्ती काल में केंद्रीकृत राज्य के ह्रास से हेलियोपोलिस के पुरोहितों और आतुम रे उपासना को धक्का लगा। केंद्र कुछ शक्तिशाली नोम की तरफ़ चला गया, जिन्होंने अपनी स्वतंत्रता का दावा किया। प्रांतीय गवर्नर मज़बूत हो गए। यूनानी विवरणों में ऐसे गवर्नरों को नोमार्क कहा गया है। हेराक्यूपोलिस सत्ता के नए प्रमुख केंद्रों में से एक था। हेराक्यूपोलिस के उत्थान से नगर का स्थानीय देवता अरफासेस, अरसाफेस कुछ समय के लिए मिस्त्री देवकुल का प्रमुख देवता बन गया। पेज 111 जब ग्यारहवें और बारहवें राजवंश के अंतर्गत मिस्र को एक बार फिर से एकीकृत किया गया तो आतुम रे की जगह आमोन रे की पूजा होने लगी। मध्य बादशाहत काल में राजनीतिक सत्ता का केंद्र ऊपरी मिस्र के थेबेस नगर में चला गया। ग्यारहवें और बारहवें राजवंश के शासक थेबेस के थे।
आमोन थेबेस का मुख्य देवता था। रे को अब आमोर रे के रूप में प्रस्तुत किया गया। सूर्य देवता इस रूप में मध्य एवं नई बादशाहत के ज़्यादातर काल में पूजा जाता रहा। हमें सोबेक रे का ज़िक्र भी मिला है। हमने देखा कि सोबेक थेबेस का एक मगरमच्छ देवता था। बारहवें राजवंश से फैरोह को आमोन के वंशज के रूप में पेश किया जाने लगा। आमोन उपासना मिस्री राज्य की सर्वप्रमुख उपासना बन गई। यह उपासना इतनी प्रभावशाली थी कि जब अठारहवें राजवंश के राजाओं में से एक ओमेनहोतेप चतुर्थ ने राजधानी थेबेस से बदलकर आखेत आतेन ले जाकर उसे तोड़ने की कोशिश की तो उसे असफलता हाथ लगी। अमेनहोतेप चतुर्थ ने वहाँ एक अन्य देवता आतेन की पूजा शुरू की थी। उसके उत्तराधिकारी ने थेबेस को एक बार फिर साम्राज्य की राजधानी बना दिया और आमोन या अमोन रे का वर्चस्व सुनिश्चित किया। इन तब्दीलियों के दौरान ओसिरिस की उपासना भी रूपांतरित हुई। पुरानी बादशाहत काल में सिर्फ़ फैरोह को ओसिरिस के रूप में पुनर्जन्म लेने का विशेषाधिकार था। बाद में यह विशेषाधिकार शाही परिवार के सदस्यों को भी मिल गया। उसके बाद तो यह विशेषाधिकार प्रांतीय गवर्नरों नोमार्क तक को हासिल हो गया। शासक वर्ग के अनेक किस्सों को आसिरिस के रूप में पुनर्जन्म लेने के लिए कर्मकांड करने की इजाज़त मिल गई। नतीजतन फैरोह की दिव्यता को बढ़ावा देने के संदर्भ में ओसिरिस की उपासना का महत्व घटता प्रतीत हुआ। ओसिरिस की उपासना बेहद लोकप्रिय रही, लेकिन पुरानी बादशाहत काल के बाद उसके संपूर्ण चरित्र में परिवर्तन आया। यहाँ कोई यह टिप्पणी कर सकता है कि चौथे राजवंश के अंत तक मिस्र वासियों के दिमाग में फैरोह के देवता होने का विचार इतनी मजबूती से जम चुका था कि अब फैरोह की दिव्यता और अमरत्व के विचार को बरकरार रखने के लिए ओसिरिस के मिथक पर आश्रित होने की कोई ज़रूरत नहीं थी। पार्ट फाइव। अब तक टिकी रही लिखित सामग्री समेत प्राचीन मिस्री सभ्यता के अवशेषों से विज्ञान और गणित के क्षेत्र में मिस्रवासियों की शानदार उपलब्धियों को लेकर कोई संदेह नहीं बचता। इन क्षेत्रों में खुद भी शानदार उपलब्धियाँ अर्जित करने वाले यूनानियों ने मिस्रवासियों के योगदान को स्वीकार किया है। मिस्रवासी सिद्धांत गढ़ने में ज़्यादा निपुण नहीं थे।
लेकिन वे ज़बरदस्त प्रेक्षक थे और विज्ञान तथा गणित के प्रश्नों का व्यावहारिक हल निकालने में दक्ष थे। पिरामिड इसका सर्वप्रमुख उदाहरण है। पेज 112 नील नदी में बाढ़ के आकलन और सिंचाई या करारोपण के लिए ज़मीन के सर्वेक्षण के क्रम में आरंभिक मिस्त्री, ज्यामिति और गणित विकसित हुए। लंबाई की आधिकारिक इकाई बावन दशमलव तीन सेंटीमीटर का एक शाही रेखाकार माप थी। उसका इस्तेमाल नील में जल स्तर मापने में पुरानी बादशाहत काल से किया जा रहा था। एक और रेखाकार माप थी जो आम उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल की जाती थी। यह शाही इकाई से थोड़ी छोटी थी। मिस्रवासियों ने एक से नौ तक के अंकों के निरूपण के लिए चिन्ह विकसित किए। वे शून्य की अवधारणा से अनजान थे। वे दस, सौ, हज़ार और उस तरह दस लाख तक की संख्याओं के लिए अलग अलग चिन्ह इस्तेमाल करते थे। उनका हिसाब किताब मुख्यतः जोड़ और घटाव पर आधारित था। गुणा के बारे में उनका ज्ञान प्राथमिक स्तर का था। गुणा में वे एक जटिल पद्धति का इस्तेमाल करते थे, जो जोड़ के एक विस्तारित रूप से ज़्यादा मिलता जुलता था। यह भाग के लिए भी सही था। मिस्रवासी अपने खंडों में जिस एकमात्र गणक का इस्तेमाल करते थे, वह एक था। इसलिए उन्हें एक से बड़े गणक वाले खंडों को निरूपित करने के लिए एक लंबा पुनरावृत्ति तरीका अपनाना पड़ता था। तीन बटा ग्यारह को एक बटा ग्यारह जमा एक बटा ग्यारह जमा एक बटा ग्यारह के रूप में दिखाया जाता था। उसको सरल करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले खंडों, मसलन दो बटा तीन और तीन बटा चार के लिए कुछ चिन्ह इस्तेमाल किए जाते थे। इन सीमाबद्धताओं के बावजूद मिस्रवासी अपने हिसाब किताब में गजब के सटीक थे। यह उस समय और भी विलक्षण हो जाता है जब हम महसूस करते हैं कि पिरामिड जैसे विशाल पैमाने पर आकलन को बिल्कुल सटीक होना होता था। अगर बहुत छोटी सी भी त्रुटि होगी तो डिज़ाइन पर अमल करने में वह कई गुना बड़ी हो जाएगी। कंप्यूटर के इस आधुनिक युग में भी खुफू के महान पिरामिड के आयाम वाला कोई पिरामिडी ढांचा का डिज़ाइन बनाना एक चुनौतीपूर्ण कार्य होगा, क्योंकि उसके लिए एक साथ ढेर सारे आकलन की ज़रूरत होगी। हम जानते हैं कि मिस्रवासियों ने पिरामिडों के पिरामिडों के संरेखण के लिए अपने कुछ खगोलीय अवलोकन का इस्तेमाल किया। उन्हें किसी वृत्त के व्यास और उसके क्षेत्रफल के बीच का संबंध मालूम था और उन्होंने पाई का मूल्य का आकलन खासा सही सही किया। आमतौर पर माना जाता है कि मिस्रवासी कुछ मिलाकर खगोल शास्त्र में ज़्यादा प्रगति नहीं कर पाए। कुल मिलाकर ज़्यादा प्रगति नहीं कर पाए। लेकिन उन्होंने एक व्यावहारिक पंचांग कैलेंडर बनाया। उसमें साल की लंबाई का आकलन लगभग सही सही किया गया था। प्राचीन मिस्री पंचांग में एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते थे। साल तीस तीस दिनों के बारह महीनों में बांटा गया था। मिस्री साल हमारे पंचांग के 19 जुलाई से शुरू होता था। पाँच अतिरिक्त दिन पवित्र दिन थे जो भोज के लिए अर्पित थे। पेज 113 हर साल एक चौथाई दिन को छोड़ देने से एक अरसे में गड़बड़ी आ जाती थी। उसे एक नए फैरोह के सत्तारोहण के साथ नए ढंग से पंचांग शुरू कर दूर किया जाता था। पिछले फैरोह के पंचांग को छोड़ दिया जाता था। इसका अर्थ यह हुआ कि हरेक चार साल पर पंचांग में एक दिन जोड़ने जो हम हर लीप वर्ष में करते हैं, में असफलता से हुई त्रुटि एक हद से ज़्यादा नहीं बढ़ती। इस तरह गड़बड़ी दुरुस्त करने योग्य सीमा में रखी जाती थी। मिस्रवासी मानव शवों के संरक्षण में अत्यंत सफल थे। ममीकरण की कला चौथे राजवंश तक पक्की कर ली गई थी। शव के संरक्षण के लिए मानव शरीर रचना, विज्ञान और रसायन शास्त्र के बुनियादी सिद्धांतों की अच्छी जानकारी ज़रूरी है। यह एक अत्यंत विशेषज्ञतापूर्ण काम था और उसका कौशल लंबे समय तक प्रशिक्षण के बाद प्राप्त किया जाता होगा। बदकिस्मती से समीकरण के लिए विकसित दक्षता चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में कोई योगदान नहीं कर सकी। शव को संरक्षित करने वाले विशेषज्ञों को मानव शरीर रचना विज्ञान के संबंध में बहुत कुछ जानने का मौका मिला। यह तजुर्बा चिकित्सा विज्ञान को इस कारण फ़ायदा नहीं पहुँचा सका कि चिकित्सा सामान्यतः पुरोहितों का क्षेत्र था, जिन्हें संरक्षण की वास्तविक प्रक्रिया से सीधे तौर पर कुछ लेना देना नहीं था। पुरोहित ने इलाज के लिए जादू टोना के इस्तेमाल को प्राथमिकता दी। इस तरह चिकित्सा विज्ञान के विकास का एक महान ऐतिहासिक मौका खो गया। पेज 114।